नमस्कार, जय जोहार। साथियों, जागो पंच में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, जागो पंच आपके लिए आपके जीवन के महत्वपूर्ण पहलू पर वीडियो बनाकर प्रस्तुत करता है, देता है, जो आपके जीवन में व्याप्त अंधविश्वास, पाखंड, आपके जीवन की धारा को कष्ट में, दुख में और मानवता से दूर कर देता है, उसी के विषय में कि आपके जीवन से अंधविश्वास और पाखंड खत्म हो। इसीलिए बड़े महत्वपूर्ण पौराणिक कथाओं को और महत्वपूर्ण शोधों को जो हमारे विचारकों ने हमारे इस समाज में लाकर दिए हैं पुस्तकों के रूप में, या अन्य ऐसे जो उदाहरण हैं जिनसे हमारे जीवन में मानवता की वृद्धि हो सकती है, ऐसी चीज़ों को आपके सामने प्रस्तुत करने का काम करता है। तो साथियों, आपके लिए आज मैं बड़ा ही अच्छा वीडियो लेके आया हूं जो यह सिद्ध करेगा कि ईश्वर पृथ्वी पर नहीं है। इसका मनोवैज्ञानिक कारण दूंगा, ऐसा नहीं कि मैं बड़बोलापन करूं या आपको कुछ ऐसा बताऊं कि जो मैंने अनुभव नहीं किया, मैं अपने अनुभव ही बताऊंगा। और साथ ही साथ मैं इस पुस्तक का, जो पुस्तक है मैं नास्तिक क्यों, इस पुस्तक का वो अंश भी दूंगा कि जो आपके जीवन में बहुत ही अच्छा। ये पुस्तक मैं नास्तिक क्यों, मैं ये नहीं मानता कि नहीं आप नास्तिक बन जाओ, नहीं आप नास्तिक मत बनो, मैं ये नहीं कहता, लेकिन आप तर्क तो करो मेरे भाई। आप तर्क की कसौटी से वैज्ञानिक आधारों को, आप मानव हैं और मानव पृथ्वी का सबसे अधिक विवेकशील प्राणी है, और ये विवेकशील प्राणी होते हुए भी यदि वह पशुवत व्यवहार करने लगे तो बड़ा कष्ट होता है। आप मानिए ईश्वर है, लेकिन ईश्वर की उपस्थिति भी होनी चाहिए, अगर वो है तो, और उस अगर वो नहीं है तो नया ना हो कोई दिक्कत नहीं, अगर वो है तो होनी चाहिए, और नहीं हो रही है होने के बावजूद तो इसके पीछे क्या तर्क होने चाहिए, यह आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूं, और तभी आपको समझ में आएगा कि ईश्वर का कॉन्सेप्ट मनोवैज्ञानिकता के आधार पर कैसा है, वह समझ में आएगा। सबसे पहले मैं राहुल सांकृत्यायन की बात लेता हूं। राहुल सांकृत्यायन ने आ, कहा था, कुछ जानकारी ऐसी हुई थी उनके उस विषय में, तो मैं पुस्तक के अंश पढ़ के आपको बता रहा हूं। एक बार की बात है, महापंडित राहुल सांकृत्यायन पूर्वोदय बुद्ध विहार चक्की पाट ग्वालियर रोड आगरा आए हुए थे। उन्होंने अपने सारगर्भित भाषण में अन्य विषयों के साथ ईश्वर प्रत्यय की भ्रामकता के बारे में कहा।
क्या कहा? जो मैं दुनिया घूमा हूँ, बड़े-बड़े साधु संतों और दार्शनिकों से मेरा पाला पड़ा और उनसे चर्चाएं हुई थी, लेकिन आज तक मुझे कोई सीना ठोक कर यह कहने वाला महात्मा साधु सन्यासी नहीं मिला कि मैंने ईश्वर को देखा है। क्या कि मैंने ईश्वर को देखा है? सीना ठोक कर आज तक किसी ने नहीं कहा। क्यों? विश्व में इतनी बड़ी जनसंख्या है और किसी ने आज तक सीना ठोक के नहीं कहा, किसी ने ये नहीं कहा कि ये ये फोटो गलत है, ये जो फोटो बनी हुई है, ये तस्वीर जो बनी हुई है ये गलत है, मैंने देखा था ईश्वर को, उनकी तस्वीर में ये अंग ऐसा नहीं था। क्या ऐसा करते हुए आपने देखा? नहीं देखा। वैसा ही इन्होंने कहा। तो आगे चलते हैं। अब इन्होंने, मैंने ईश्वर को देखा है, उनसे मेरी मुलाकात हुई है, उन्होंने व्यंग्यात्मक रूप में कहते हुए आगे कहा, मुझे दुनिया में यह कहने वाले बहुत से लोग मिले कि हमने भूत देखे हैं। भाषण के सार और उद्देश्य को बताते हुए उन्होंने कहा, यदि आपको अपना और अपने देश का कल्याण करना है तो बाबा के बताए मार्ग पर चलते हुए बुद्ध के धर्म पर चलना होगा। आप लोगों को ईश्वर और आत्मा जैसे निरर्थक बेकार विचारों में नहीं पड़ना होगा। तो अब ईश्वर के विचार के पीछे मनुष्य की मनोवैज्ञानिकता यह है कि मनुष्य हमेशा अपने उत्तरदायित्वों से मुक्त होकर आराम से जीवन व्यतीत करना चाहता है। ईश्वरवादी लोग अक्सर ऐसा होता है कि वह अपनी जिम्मेदारियों और अन्य ऐसी चीज़ों से बचने के लिए ईश्वर का, ईश्वर के ऊपर छोड़ देते हैं। जैसा कि मेरी किस्मत में तो यही लिखा था, ऊपर वाला जाने, ऊपर वाले ने जो लिखा होगा वही होगा। या इसी तरह की जो चीज़ें हैं, जैसे ईश्वर ने ऐसा लिख दिया है या ईश्वर ने ऐसा कह दिया है, ईश्वर ने ऐसा कर दिया है, इन्हीं सब ईश्वर ही ऐसा करेगा। तो इस तरह तो हमारी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमसे दूर हो जाएंगी, अलग हो जाएंगी। वह कैसे हो जाएंगी? वह इसी तरह जैसे कि राह चलते कोई जा रहा है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है, तब वहाँ पर आप का दायित्व बनता है कि वहाँ भी आप ये कह सकते हो कि इसकी गाड़ी में तो आगे हनुमान जी लटके हुए थे और आगे डैशबोर्ड पे गाड़ी में भी दुर्गा जी लगी हुई थी, तो ये तो अब ये दोनों लोग हैं, ये इनको देखेंगे, हमारी क्या ज़रूरत है। इसी तरह कह के अगर चल देते तो क्या वो व्यक्ति की जान बच सकती थी? ना बचती। आपका एक फ़ोन, क्या आपने एम्बुलेंस को बुलाया और ईश्वर पर नहीं टाला आपने, आपने अपने नैतिक दायित्व, अपने बुद्धि का प्रयोग किया और वहाँ पर आपने उसकी जान बचा ली।
लेकिन अगर इसी तरह की बातें, जैसे ये हमारी किस्मत में लिखा था, तो किसी का एक्सीडेंट हुआ, अच्छा इसके किस्मत में लिखा था, हो गया, चलो आगे बढ़ो। तो इस तरह की चीज़ें जब हम जीवन में अपने लाएंगे तभी हम समझ पाएंगे कि ईश्वर के अस्तित्व को, ईश्वर के कॉन्सेप्ट को। ईश्वर का कॉन्सेप्ट किसी विशेष जाति के लोगों का पेट भरने का माध्यम हो सकता है, या उनका अपना वर्चस्व कुछ विशेष जातियों पर वर्चस्व जमाने का एक सिंबल हो सकता है, एक तरीका हो सकता है। इसके अलावा ईश्वर कुछ नहीं है। यह आपको आगे आने वाले उदाहरणों से बड़ा ही स्पष्ट होगा। आप देखिए, इस संघर्ष में जिन प्राकृतिक घटनाओं और आपदाओं को समझकर उसके, उसने समाधान कर लिया कि वह उनकी उपलब्धियां और संस्कृति की विरासत के आवश्यक अंग बनते चले गए। जैसे जो बातें उसकी बुद्धि की पकड़ और शारीरिक बल से परे रहीं, वह उन्हें रहस्य समझने लगा। जैसे बहुत सारी चीज़ें जीवन में होती हैं, जैसे बारिश हो रही है, अब बारिश को कह दिया कि यह बादलों के वातावरण के प्रभाव के कारण, हवाओं के टकराने के कारण बारिश होती है। तो उसी में एक व्यक्ति पहुंचता है, कहता ऐसा गलत है, यह इंद्र का काम है, और इंद्र जब पानी लेके आता है जाकर समुद्र से या बाहर से, तभी जाकर बारिश होती है। और फिर व्यक्ति से कहता है कि नहीं ऐसा नहीं है। कहते तुम क्या जानो, ईश्वर के ऊपर सवाल उठाओगे, ईश्वर के ऊपर बात करोगे, ईश्वर से बढ़ गए हो क्या तुम? फिर व्यक्ति क्या कहेगा कि उसकी समस्या परे हो रहा है कि इस सामने वाले से कैसे टकराए भाई, ये बहुत सही बात कह रहा है कि इंद्र ही लाता होगा क्योंकि उसकी बड़ी बड़ी बाल्टियां हैं मेरे हिसाब से, तो पानी बड़ी बड़ी बाल्टियों में लाके बरसाता है और पूरे हर जगह अलग अलग बाल्टी लेके उसने बहुत सारे सैनिकों को लगा रखा है, तभी बारिश होती है। तो यहाँ पर इंसान के दिमाग से परे बात हो जाती है और वह क्या करता है, उसकी बात को सरेंडर कर जाता है कि बहस नहीं करनी, ठीक है तू कह रहा है भगवान है तभी बारिश हो रही है, नहीं तो बारिश ना होती। तो फिर लेकिन उसने उनका पीछा नहीं छोड़ा और उनके समझने का प्रयास करता रहा कि आखिर क्यों हो रहा है ये। लेकिन कुछ बातें ऐसी थी जो उसकी बुद्धि और समझ से बिल्कुल परे थी, नहीं समझा, केवल जबरन लोग करते चले आ रहे हैं, मैं भी करूंगा, मेरे पिताजी पूजा करते थे अब मैं भी करूंगा, केवल इसलिए कि वो पीछे से चला आ रहा है इसलिए मैं करूंगा। और इस प्रकार की घटनाओं के बारे में वह किंकर्तव्य विमूढ़ सा बना रहा, लेकिन कुछ सोच समझ न पाया। अभी तक इस प्रकार की घटनाओं से वह भय खाता था, लेकिन नामकरण नहीं कर पाया कि आखिर कारण क्या है, क्यों ऐसा होता है, यह नहीं समझ पाया। और हमारे समाज में आप सभी को पता होगा कि ज़्यादातर लोग कहते हैं भगवान कण कण में समाये हैं, भगवान कण कण में समाये हैं। और जब भगवान कण कण में समाये हैं तो ये जो आप देख रहे हैं, जो चीज़ें आप देख रहे हैं अपने मोबाइल से, इसमें भी भगवान है, मुझ में भी भगवान है, इस माइक में भी है, जिस पुस्तक को पढ़ रहा हूँ मैं, यानी सब कुछ में भगवान है। लेकिन ये भगवान मिलते क्यों नहीं, काम क्यों नहीं करते, यही समझना है। यानी मैं भगवान के बारे में गलत बोल रहा हूं, उनकी बुराई कर रहा हूं, तो भगवान का दायित्व बनता है कि भगवान मुझे रोके। लेकिन मुझे रोकता कौन है? वही जिसको भगवान ने बनाया है, उसको भी बनाया, मुझे भी बनाया है। और वो जब वो जानता है कि मेरे अंदर भगवान है, तो वह ये समझ के क्यों नहीं सुनता कि ये भगवान बोल रहा है कण कण, ये तो कण कण की भगवान है, इसका तो इतना लंबा पाँच साढ़े पाँच छः फीट का शरीर है, इसमें तो पता नहीं कितने भगवान होंगे। तो यह समझ के चुप नहीं रहता, वो मेरे को गाली देने लगता है। क्यों? क्योंकि उसे विश्वास नहीं है कि कण कण में भगवान है। और जिस दिन विश्वास हो गया कण कण में भगवान है, तो मेरी बातें उसे लगेंगी कि ये साक्षात विष्णु और ब्रह्मा और शिव आके बोल रहे हैं, आशीर्वाद लगेगी मेरी बातें। तो इसी आशीर्वाद को समझाने के लिए कि कण कण में भगवान है, वह समझना होगा। लेकिन समस्त ईश्वर पर आस्था रखने वाले ईश्वरवादी हमेशा यह कहते हुए पाए जाते हैं कि ईश्वर की महिमा महान है, वह सृष्टि के कण कण में पाया जाता है, चाहे वो जड़ पदार्थ हो, चेतन हो, चेतन तत्व हो, साधारण जीव हो, मनुष्य हो, देवता हो और स्वयं भगवान, सभी में ईश्वर समाविष्ट है। ईश्वर पर आस्था रखने वाले व्यक्तियों को यह बात बड़ी अच्छी लगती है कि वे लोग बड़े गर्व से इस बात का बखान करते फिरते हैं कि ईश्वर कण कण में है। लेकिन जब ईश्वर की सच्चाई की बात आती है तो वहाँ पर वह सारे के सारे दिखाई नहीं देते। कैसे? अभी आपको स्पष्ट हो जाएगा। वह ईश्वर न्यायकारी कैसा है जो चोर, डकैत, स्मगलर, रिश्वतखोर, मंत्री, अफसर, मिलावट करने वाले, भ्रष्टाचारी, बदमाश मजे कर रहे हैं, जो इस तरह के बदमाश हैं, रिश्वतखोर, डकैत, इस तरह के लोग हैं। विपरीत, इसके विपरीत क्या जो धर्म से काम कर रहा है, अनुशीलन पे काम कर रहा है, नैतिक मूल्यों के अनुकूल जीवन जी रहा है और विपत्तियों, कठिनाइयों और परेशानियों में जीवन व्यतीत कर रहा है, महापंडित राहुल सांकृत्यायन जैसा व्यक्ति बिना अच्छे इलाज के मर जाए तो ऐसा ईश्वर कैसे न्यायकारी हो सकता है?
अब आप यहीं पे समझ लीजिए, लेकिन बड़ी ही गूढ़ बात अब मैं आगे बताने जा रहा हूं। यहाँ पे तो चलिए, मस राहुल सांकृत्यायन जी तो ईश्वर के आदमी थे, ईश्वर के लोग थे, लेकिन अन्य जो अन्य समाज के लोग हैं जिन्हें कहा गया है कि ईश्वर ने उनको चौथे पायदान पे रखा, प्रथम पायदान की बड़ी देखभाल की और चौथे पायदान को कह दिया मेरी ही तरह तुम भी इन तीनों की सेवा करना जैसे मैं करूंगा। आगे कैसे जाटवों का दूल्हा आगरा जनपद पनवारी गांव में घोड़े पर बैंड बाजे के साथ बारात लेकर जाता है तो पनवारी के जाट उसे गांव में नहीं आने देते। जब पुलिस के साथ बारात चढ़ाने का प्रयास किया जाता है तो उस क्षेत्र के सभी जाट जाटों के गांव पर आक्रमण कर देते हैं, जिसमें बीसियों लोगों की हत्या कर दी जाती है, औरतों से बलात्कार किए जाते हैं, घरों में आग लगा दी जाती है और सैकड़ों लोगों के हाथ पैर काट कर सिर तोड़ दिए जाते हैं। इस स्थिति में ईश्वर का न्याय, न्यायकारी ईश्वर कहाँ है? क्यों नहीं उसने जाटों को सद्बुद्धि प्रदान की और जाटों की सहायता के लिए आया? क्या जाटों का निर्माण पाकिस्तान वालों ने किया है? पाकिस्तान वालों के देवता ने किया है? अफगानिस्तान वाले देवता ने किया है? कि इसी भारत के ही देवी देवताओं ने उसका निर्माण किया है, ईश्वर ने निर्माण किया है? यह बातें जब तक सिद्ध नहीं होंगी तब तक कण कण में ईश्वर या ईश्वर की न्यायवादिता पर प्रश्न चिन्ह बड़ा लगा रहेगा। यह सवाल हम सभी को करना होगा, तभी हम जीवन के महत्व को समझ पाएंगे, मानवता को समझ पाएंगे। फिर देखिए, एक ही बात नहीं है, आज भारत में दलित महिलाओं को नंगा घुमाया जाता है, चौड़े में उनके साथ कुत्तों की तरह उनके व्यवहार किया जाता है। यहाँ पर दलित महिलाओं के साथ सामूहिक दुराचार होते हैं। उस समय न्यायकारी ईश्वर और कहाँ चला जाता है, वह उनकी सहायता के लिए क्यों नहीं आता? यहाँ पर मैं दलित ही नहीं, मैं कहूँगा कि सभी नारियों के साथ, सभी नारियों के साथ जो दुराचार किए जाते हैं तो वहाँ पर ईश्वर क्यों नहीं आता? अनेक जघन्य पापी पिता अपनी पुत्रियों से पुत्रियों से दुराचार करते पाए गए हैं। द्वापर में तो ईश्वर के अवतार श्री कृष्ण द्रौपदी को नग्न करने के प्रयास को बीच में रोकने के लिए आ गए थे, जबकि वहां पर सभी लोग द्रौपदी का चीरहरण कर रहे थे। आज वह ईश्वर और ईश्वर के अवतार कहाँ गए? इन अबलाओं के बचाने के चलते वह क्यों नहीं आता? यथार्थ में इस प्रकार के पाप ईश्वर पर कलंक हैं। अब आप निर्भया के साथ ऐसा हो गया था, लेकिन क्या ईश्वर वहां आया था? द्रौपदी के पास तो आ गया था। आज अबलाएं बीच बाजार में बेची जाती हैं, दो रोटी के लिए समाज की बहनें बेटियां बाजार में अपनी इज्जत बेचती हैं, बेटियों को दहेज के लालच में जला दिया जाता है। इस प्रकार न्यायकारी ईश्वर कहाँ चला जाता है? आज हर चौराहों पर आप भिक्षा मांगने वालों को हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जहां करोड़ों के अपने सूट पहनते हैं, वहीं हर चौराहे पे आज भिखारियों की संख्या देख लीजिए, हर चौराहे पे भिखारियों की संख्या बढ़ती जा रही है, चाहे वह छोटा जनपद हो, चाहे बड़ा जिला हो, या फिर हमारा दिल्ली का सेंटर पॉइंट, हर चौराहे पर इन मांगने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। आखिर क्यों? जब कण कण में ईश्वर है तो जो वहाँ पर लग्जरी गाड़ियाँ खड़ी करते हैं, क्या उनकी गाड़ी के डैशबोर्ड के ऊपर या झूलता हुआ कोई भगवान लटक नहीं रहा था उनकी गाड़ी में? उन्हें देखते ही क्यों नहीं वो उनका जीवन सुधारने के लिए काम करते? गाड़ी अपनी वहीं किनारे पे लगा के पहले उसका घर का प्रबंध करें, तब आगे जाएं, तब समझें कि कण कण में ईश्वर हैं। क्यों मंदिर में जाके केवल दो चार किलो लड्डू चढ़ा के, वहाँ पर सोना चढ़ाकर, वहाँ धन चढ़ाकर भगवान को ही प्रसन्न करने में लगे रहते हैं, जिन्होंने सब कुछ तुम्हें दिया है? तो कभी इस कण-कण के सजीव रूप को क्यों नहीं समझ पाए? पत्थर की मूर्ति को समझने के लिए चले जाते हैं, लेकिन चौराहे पे खड़े हुए भीख मांगते हुए वाले लोगों को नहीं समझ पाते। तो यही हमें बहुत ज़रूरी है समझना कि ईश्वर कण-कण में है, तो ईश्वर को निकल के मुलाकात भी करनी चाहिए, हालचाल भी होनी चाहिए। आज का ये वीडियो ईश्वर कण-कण में है, आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें जो नए साथी देख रहे हैं, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को शेयर करें, जिससे हमारी बातें लोगों तक पहुंच पाएँ और वह मानवता की राह पर चलने के लिए अग्रसित हों। यही मनोकामना है। और इसी के साथ आपसे विदा। जय भीम, जय मंडल जी।